श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? इस साल होलाष्टक 10 मार्च से 17 मार्च तक है। फाल्गुन अष्टमी से होलिका दहन तक आठ दिनों तक होलाष्टक होता है और इन दिनों नकारात्मक शक्तियां सबसे ज़्यादा हावी होती हैं, सबसे ज़्यादा प्रभावी होती हैं। तो इसीलिए पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके विधि पूर्वक आपको समझाने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार से आपको इन नकारात्मक शक्तियों से आप बच सकते हैं, किस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ये जो उपाय आपको करना है ये मंगलवार के दिन ही करना है। इन दिनों में मांगलिक कार्य और शुभ कार्य वर्जित हो जाते हैं। इन आठ दिनों में आप कोई भी शुभ कार्य नहीं कर सकते, लेकिन देवी देवता की आराधना करना सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जितने हमारे ग्रह नक्षत्र होते हैं और इन सब की शक्तियां जो होती है समाप्त हो जाती है, तो बुरी शक्तियां हमारे ग्रहों पर हावी हो जाती है। तो होलाष्टक में पूजा पाठ करते रहना चाहिए ताकि हमारे ग्रह नक्षत्र हमारा साथ निरंतर रूप से देते रहें। क्या क्या चीज़ आपको करनी है होलाष्टक के दिन, खास करके मंगलवार और शनिवार के दिन। होलाष्टक में हनुमान जी की ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको आपके ग्रह नक्षत्र को बलि कर सकती है और आपको आशीर्वाद दे सकते हैं और आपके जीवन की बड़ी से बड़ी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। होलाष्टक जो है वो 10 मार्च से लेकर के 17 मार्च तक है और इसीलिए इन आठों दिनों में आपको आपके घर के मंदिर में आपको गोमूत्र का छिड़काव करना चाहिए ताकि सकारात्मक ऊर्जा आपके जीवन में, आपके घर में बनी रहे। होलाष्टक में जैसे ही मंगलवार आता है आपको सबसे पहले हनुमान जी के मंदिर में जाना चाहिए, उनको चोला अर्पित करना चाहिए। अगर आप चोला नहीं चढ़ा सकते हैं तो चमेली का तेल और सिंदूर आपको ज़रूर अर्पित करना चाहिए। इससे आपके जो विघ्न हैं वो सब दूर होते हैं, जो संकट है वो संकट मोचन हर लेते हैं। हनुमान जी के समक्ष आपको लाल पुष्प जरूर अर्पित करना चाहिए, इससे आपके भाग्य में प्रगति होती है और जीवन में खुशहाली का आगमन होता है। हो सके तो इन आठों दिन में आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। अगर नहीं कर पाते हैं तो मंगलवार और शनिवार के दिन तो आपको हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना चाहिए। आपको बजरंग बाण का पाठ अवश्य करना चाहिए और हो सके तो आपको इन दिनों में मंगलवार के दिन पीले वस्त्र हनुमान जी को अर्पित करना चाहिए। चलिए जानते हैं आपको सबसे उत्तम उपाय क्या करना है। आपको पंचमुखी दीपक हनुमान जी के मंदिर में शनिवार या मंगलवार दोनों ही दिन आप लगा सकते हैं, कभी भी आप लगा सकते हैं, आपकी इच्छा है। लेकिन आपको क्या करना है, जो पंचमुखी दीपक आप लगाएंगे उसके अंदर आपको चमेली का तेल डालना है। चमेली का तेल के साथ साथ आपको पांच बाती लगानी है और पांचों बाती आपकी जलनी चाहिए। ध्यान रखें, माटी का दीपक लें और साथ ही साथ आपको आपके सीधे हाथ में दो लौंग लेनी है। दीपक को प्रज्वलित कर देना है और सीधे हाथ में आपको दो लौंग लेनी है। और आपके जीवन में जितने भी संकट हैं, जितनी भी विपदा है, जो भी आ रही है और जो भी नकारात्मक शक्तियां आई हैं, उन्हें दूर करने के लिए आपको दो लौंग जय श्री राम का जाप कम से कम 108 बार जाप करने के बाद उस दीपक में आपको ये दोनों लौंग डालनी है, ताकि आपके जीवन से जितने भी विघ्न हैं, ये होलाष्टक में नकारात्मक शक्तियाँ ज़्यादा प्रभावी होती हैं, इसलिए ध्यान रखिएगा, अगर आप इस प्रकार से ये उपाय करते हैं तो आपके ऊपर, आपके ग्रहों के ऊपर दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है। इसीलिए हनुमान जी के मंदिर में जा करके ये उपाय जरूर करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।